नमस्कार निशामदुलिका.com में आपका स्वागत है अम्रूत बहुत ही स्वादिस्ट और गुणकारी फल है इसमें बिटमिन सी और बहुत सारे मिनर्स काफी मात्रा में पाए जाते हैं अम्रूत का फल रोजाना एक खाया जाए तो यह बहुत अच्छी बात है लेकिन आज हम अम्रूत की चटनी बनाएंगे जो स्वादिस्ट होने के साथ साथ पाचन में भी मदद करती है तो आये देखें अम्रूत की चटनी बनाने के लिए हमें किंची जों के आवश्यक्ता हो यह हमने दो अम्रूत ले लिए हैं एक बड़ा अम्रूत है और एक छोटा बिल्कुल वैसे अम्रूत लेंगे जैसे के हम खाते हैं पके हुए अम्रूत और यह ग्राम्स में आबेंगे तो 1200 ग्राम अम्रूत हैं और एक चोथाई कप हमने धनिय के पत्ते ले लिए हैं पत्त और कालीमिर्च पावडर नहीं है तो साथ 8 आठ काली मिर्च साबूत लेदेंगे ढम्रूत के चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम अम्रूत को काट करके तयार करेंगे अम्रूत को हम काटेंगे और इसके अंदर के बीज हटा देंगे यह अम्रूत पहले ही हमने धो करके सुखा लिये हैं यह अम्रूत के हमने बीज हटा दिये हैं और अब हम इतने बड़े टुकड़े कर लेंगे कि मिक्सर में वह आराम से पिछ सके हरी मिर्च के भी बड़े बड़े टुकड़े कर लेते हैं तो तीन टुकड़ों में काट लेंगे और इसी तरीके से अद्रक के भी एक इंच के चार पांच टुकड़ों में कर लेते हैं तक कि वह मिक्सर में पिस सके जार में हम अम्रूद अद्रक हरी मिर्च डाल देंगे नीवु का रस्पी डाल देंगे धनिया धनिया के पत्ते काला नमक काली मिर्च पाउडर सफेद नमक और भुना हुआ चीरा और चटनी को बारीक पिस लेंगे चटनी पिस करके तयार है जार निकाल लेंगे चटनी को प्याली में निकाल लेते हैं बहुत ही स्वादिस्ट अम्रूत की चटनी बनकर के तयार है अम्रूत की चटनी को खाने के साथ परोसिए अम्रूत की चटनी खाने का स्वाद भी बढ़ाएगी और खाने को पचाने में भी मदद करेगी आप ये अम्रूत की चटनी बनाईए खाईए और अपने अनुफ़क निशामदलिका.com पर शेर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर